हाँ तो नमस्कार आप से भी कास दिसा ओलन क्लासिस में स्वागत है हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कक्षा 10 के गोधुली हिंदी का चैप्टर नमबर 10 मचली है ना विनूत कुमार सुकल ने लिखा है यह कहानी है और अगर आपने इसका पूरा स्टोरी नहीं सुनाया तो सबसे पहले लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में वहाँ से जाके आप पूरी कहानी को पहले सुन लीजिए समझ लीजिए उसके बाद इसका अबजेक्टिव टेस्ट दीजिएगा है ना मैं उमीद करता हूँ कि 32 प्रस्न इसमें है और आप 32 में से कम से कम 31 प्रस्न सही करोगे बस वह स्टोरी को आप अच्छे अच्छे सुन लीजिए तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं क्योंकि आपके एक्जाम में यहाँ से तीन से चार अबजेक्टिव बनते हैं सिर्फ यहां से तीन अबजेक्टि बनेंगे लगबग पैला कोशन है कि मछली किस कहाना मछली किस की कहानी है एपशन है राम बिलास सर्मा असोक वाजपी विनोत कुमार सुक्ल 10 अक्तूबर 1912 4 फरवरी 1938 1 जनवरी 1937 है ना तो विनोत कुमार सुकल का जो जन्म हुआ था आप लोगों को मैंने खूब अच्छे से बताया था 1 जनवरी 1937 को हुआ था अप्शन नमबर D सही है अगला प्रस्ण है विनोत कुमार सुकल को साहित अकादमी पुरुसकार किस वर्स मिला था अगर आप स्टोड मि सुन लेंगे तो एक भी objective गलत नहीं होगा उप्शन है हमारा 1990, 1992, 1997, 2000 तो विनोत कुमार सुकल को जो साहित अकादमी पुरुसकार मिला था मैंने आपको बताया था 1990 इसले मिला था अगला प्रसंद है लेखक को मचली खाने से کिसने मना किया था Option A पिता ने option मा ने भाई ने या फिर बहन ने देखिए लेखक के घर में सिर्प पिता जी ही मचली खाते थे और सभी बच्चों को खाने के लिए मान ने मना किया था option number B सही होगा अगला प्रसंद है लेखक के घर में मचली कौन खाता था लेखक, पिता, मा, या बहन है न, तो लेखक के घर में मचली कौन खाता था आपको, है न, एक्जाम में कोशन आएगा तो right answer करना है कि उसके पिता जी खाते थे option number B अगला प्रसंद है लेखक अपने पिता से क्या माँगना चाहता था option खिलोना, किताब, पैसा, या फिर मचली है न, तो लेखक अपने पिता से मचली माँगना चाहता था जिसे वो कुए में छोड़ना चाहता था तो option number आपका D सही होगा अगला प्रसन है लेखक के पिता ने कितनी मचलियां खरी दी थी आप्शन देखीगा एक मचली, दो, तीन या चार है ना तो लेखक के पिताजी ने कुल तीन मचलियां खड़ी दी थी नेक्ट प्रसन आता है विनोध कुमार सुकल किस क्रिसी विश्विद्याले में एसोसियेट प्रोफेसर थे आपने अगर हमारा स्टोरी वाला विडियो देखा है तो ये सब आपको बच्चा वाला कोशन लगेगा और 100% आप सही करोगे अगला प्रसन है मचली कहानी किस संकलन से ली गई है पेरपड कमरा, नौकर की कमीज, महा विद्याले, विश्व विद्याले तो मचली जो हमारी ली गई है कहानी ये ली गई है महा विद्याले से option number C, अगला प्रसन मचली कहानी में किस वर्ग का जीवन व्यतित है, वरनित है, बहुत अच्छे से बताया है हमने निम्न वर्ग का उच्चे वर्ग का मध्यम वर्ग का या क्रिशक वर्ग का है ना तो जल्ली से आप सभी लोग कमेंट करके बताएंगे तो मचली कहानी में किस वर्ग का है तो राइट आंसर होगा मध्यम वर्ग का अगला है खड़ीदे गए मचली में कितनी मचली जिन्दा थी है ना कुल मचलिया तो तीन खड़ीदी थी आपको पता है उसमें जिन्दा कितनी थी एक, दो, तीन या चार तोटल मचली तीन खड़ी दी गई थी जिसमें एक मचली मड़ी थी और दो मचली जिन्दा थी मैंने आपको बताया था अप्शन नमर बी अगला अरे अरे कहता हुआ भग्गू किस के पीछे भागा था बताईए ये संतु ने मचली लेके भगा उसके पीछे अगला है पिताजी किस से नराज थे? संतु से, भग्गू से, दीदी से या नरेन से? याद कीजिए मैंने स्टोडी के लास्ट में आपको बताया था कि पिताजी किस से नराज थे? पिताजी नरेन से नराज थे वीडियो को आप सभी लोग लाइक कर दीजे जल्दी जल्दी से और अपने दोस्तों में सेयर जरूर करें ठीके न? क्योंकि आपके दोस्त अगर गलत जगा पढ़लेंगे तो फिर दिक्कत होगा हमने आपको पूरा हिंदी पढ़ाया है आप पूरा हिंदी वहीं पढ़ें जहां मारा प्ले लिस्ट नीचे दिया गये वहीं से पूरा हिंदी पढ़ें आपके एक्जाम में 95 प्लस नंबर आने की मैं गरंटी लेता हूँ कम सिकम 90 प्लस तो आप लाही लोगे आराम से अगला प्रस्ण है कहानी संग्रह महा विद्याले से पाठे पुस्तक में ली गई कहानी कौन सी है आविन्यो, बहादूर, नगरी लीपी या मचली महा विद्याले पाठे पुस्तक से कौन सी कहानी ली गई है Right answer मचली Option number D संतू किस कहाने की पात्र है स्हुरा साउंड मेरे होता है गारी का इसको आप इगनोर करके पढ़ाई किजे क्योंकि मेन है पढ़ाई संतू किस कहाने की पात्र है नागरी लीपी, मचली, आबिन्यो, बहादूर तो संतु जो पात्र है वो किसका है वो मचली का है option number B अगला प्रस्ण है मचली कौन काटता है है ना मैंने एक एक प्रस्ण को अच्छे से बताय था option लेखक, संतु, भगगू या पिताजी मचली कौन काटता है जल्दी से आप लोग बताएं तो मचली काटता है घर में भगगू जो कि घर का नौकर होता है अगला प्रस्ण है हमारा बच्चे कितने मचली को कुए में डाल कर बहुत बड़ी करना चाहते थे एक मचली, दो मचली, तीन या चार बच्चे कितनी मचली को डाल कर बहुत बड़ी करना चाहते थे भग्व में लेखक में या दीदी में है ना दीदी में या किस में मचली के जैसे समानता दिखी थी तो आप लोगों ने बहुत अच्छे से वह वाला सुना होगा मैंने बताया था कि परिवार के सदस्य में जो दीदी थी उसमें मचली के जैसे समानता थी option D अगला प्रस्ण है ना दीदी से मैंने कहा दीदी आज मचली लाई है तीन है एक सायद मर गई है उन्हें अभी भग्गु काटेगा यहाँ गध्यांस के लेखक कौन है नलीन विलोचन सर्मा अमर कांत विनोध कुमार सुकल या असुक वाजपेग तो यह जो आप पड़ रहे हैं इसके लेखक कौन है इसके लेखक है विनोध कुमार सुकल अगला प्रस्ण है महा विद्यालय नामक कहानी संग्रह किस की रचना है महात्मा गांधी अमर कांत विनोध कुमार सुकल मैक्स मुलर है ना मुझे लगता है इस वाले सेट में आप 32 म मचली लेकर कौन भाग गया था मेरे प्रेमी बच्चों किताब में नहीं दिया लेकिन औब्जेक्टिम में कोशन पूछता है प्रेमी का नाम क्या था संतु, महिंद्र, भग्गु या नरेन है न मेरे प्रेमी बच्चों कहानी में दीदी का प्रेमी नरेन था option number D अगला है मचली के लिए मसाला कौन पीश रही थी दादी, नानी, दीदी या मा कितने अच्छे से मैंने बताया इस टोरी में एक एक चीज को बताया मैंने कि मचली के लिए मसाला पीश रही थी कौन माँ पीश रही थी मचली के लिए मसाला अगला प्रसन आता है विनोध कुमार सुकल किस किसी विश्विद्याले में एसोसियेट प्रोफेसर थे ये तो पहले भी दिखा हमने संजे गांधी, राजीव, इंद्रा, फिरोज है ना तो वो इंद्रा गांधी में थी अगला प्रसन लेखक अपने पिता से मचली क्यों मांगना चाहता था अगला प्रसन है मुहरा नदी सहर से कितनी दूर थी एक मिल, दो मिल, तीन मिल या फिर चार मिल जल्दी से आप लोग बताएंगे कि मुहरा नदी कितनी दूर थी तो मुहरा नदी सहर से तीन मिल दूर थी अगला प्रसन है ठंड से कांप रहा था संतु, भग्गु, नरेन या बहादूर ठंड से कौन कांप रहा था जल्दी बताएंगे तो ठंड से कहा आप रहा था संतू option A अगला प्रस्न मचली साहित की कौन सी विदा है निबंध है, साक्षातकार है, व्यक्तिगत चित्र है या कहानी है है ना मैं एक बार फिर से कहता हूँ कि यदि आपने इसका स्टोरी नहीं देखा तो नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप पहले पूरा स्टोरी देख लें आप पले लिस्ट में देखें, नहीं आता है तो सर्च कीजिए गोधोली बाय दिसा ओनलाइन क्लासेस यूटूब पे सर्च कीजिए गोधोली बाय दिसा ओनलाइन क्लासेस जो चीज देखना है उसको by the sound classes देजिए आ जाएगा ठेके ना तो मचली साहित की कौन सी विदायती है कहानी है अगला प्रस्ण है मचली जैसे समानता दिखाई पड़ती है संतु में भगवु में लेखक में या दीदी में ये कोशन तो दुबारा आ गया दुबारा कोशन आ गया कि दीदी मचली के तरह ही तरपती थी पता है न आपको येस अगला मचली किस प्रकार की कहानी है option मनोवज्ञानिक सामाजिक चेक ना एतिहासिक या सांस्कृतिक ये कोशन साइद मैंने आपको नहीं बताया था अगला प्रसन है संतु मचली लेकर क्यों भागा कुवे में डालने के लिए बेचने के लिए पकाने के लिए या काटने के लिए अरे भाई साम तो आपने अगर पूरा स्टोरी सुना है तो इसका आंसर आप लोग कढ़ी दोगे सब लोग जितने लोग देखोगे चाहे इस वीडियो को 10,000 लोग देखे चाहे 20,000 देखे या फिर एकजाम आने तक 50,000 लोग इस वीडियो को देखे वन के हमारे तीन दुनों के अंदर लाइक होने चाहिए सब लोग लाइक करेंगे और देखर चैनल पर जितने भी लोग नहीं है आप लोग सब्सक्राइब कीजिए आपके एक बड़न दवाने में कुछ नहीं जाता उसके बाद मेरे पहले भाई जाए लिंक नीचे जाकर के इस चैटर का सबजेक्टिव कर लो तब एक स्टोरी दूसरा औबजेक्टिव तिसरा सबजेक्टिव तीनों हो जाएगा तो मन आपका खुस हो जाएगा अगला चैप्टर भी मिल जाएगा आपको जल्दी तो पहले जाएए जाके सब्जेक्टिव कीजिए नीचे लिंक है धन्यवाद आपसे भी गाँ